बोरासा नगर में स्थित राजस्थान के पुर्व मुख्यमंत्री के नाम पर बने हाई सेकंडरी स्कूल हरीभाव उपाद्ध्याय उच्चितर माध्यमिक विद्याले बोरासा में जब से सिक्षास्तर शुरू हुआ है तभी से सिक्षकों की कमी है इस कमी के कारण बच्चों की पढ़ाई नहीं हो सकी जहां तक सरकारे बदली व्यवस्था बदली नई सरकार बनी नई सरकार के आते ही ट्रांसफर शुरू हो गए जिससे की सिक्षक तो इधर उदर हुए ही इस विद्याले में कई विशियों के लिए नियुक्ति नहीं खुल पर यहां अतीतियों की भरती वट टीचर्स के ट्रांसफर नहीं हो पाए सिक्षकों के अभाव के बावजूद भी यहां के सिक्षा विभाग पोर्टल पर भरपूर सिक्षक दिखाय जा रहे थे जिस कारण किसी भी सिक्षक ने यहां पर कोई आवेदन नहीं दिया और इस नहीं की और कल उनकी परिक्षा आ गई अब बच्चों का यह कहना है कि जब पढ़ाई हुई ही नहीं है तो हम परिक्षा में सवालों के जवाब कैसे देंगे इससे तो अच्छा है कि हम उन विश्यों के पेपर दे ही ना बच्चों बता रहे हैं कि हमारे यहां सिक्षक नहीं है और आज आ यहां पर आप पढ़ा रहो तो क्या कहना जाए हूँ मैं सुमेर सिंग आदाओ अतिती शिक्षक जीविग्यान वर्गप पर पदस्त हूँ मैं इस साल कन्या हाई सेकेंडरी स्कुल भोगासा में हूँ वहां से भी बताया गया है और यहां से भी मांग होई थी कि जो बच्चों का जीविग्यान का सब्जेक्ट नहीं खुल पाया था इस वज़े से इनकी एक्जाम भी बहुत करीब आ गये और अध्यन कुछ हो नहीं पाया इस वज़े से मुझे कुछ समय के लिए यहां पर एटेच किया है मैं आज भी आया था कल भी आया हूं और कल भी आया था और कल भी आओंगा और इनको जितना भी हो सकता है मैंने बताया है और यह जो पद है इस वज़े से खुलने ही पाया तो इनकी अध्या में हो पाया तो आपको क्या लगता इनकी पड़ाई हो पाय कि नहीं हो पाया इनकी बिल्कुल भी चीरो प्रतिसर पढ़ाई हुए दिए जी विग्यान और केमेस्ट्री में यह पढ़ना ही पाये कुछ जी विग्यान थोड़ा बड़ा सब्जेक्ट है बच्चों को में तवर नहीं हो पाया अगर यह थोड़ा जल्दी हो जाता एक में में पहले कर लिगा तो क्या काम आपको सुनेट से प्रतिसर आपको होने बाली है बच्चों के रहा है कि हम उनके बड़े नियोग पाई हो इसके पर नहीं देंगी तो आप क्या क्या है इसमें में इतना चाहूंगा कि हमरे तीम सब्जेक्ट के जो है आतिती सिख्षक भी नियुकते नहीं कर पाना है क्योंकि पोड़र को पदी नहीं दीख नहीं है और इसके लिए हम प्रयास का दुत रुके हैं तीम बार डियो ग है और जिविग्यान और हिंदी का पद भी जो शिक्षक है तो ग्यानकुंज में तीन साल के लिए प्रतिनियुक्टी पर गए हैं इसकार मुपद भी नियुक है तो बुखे इन तीनों विशे के कारण समस्या है इस पिलमा आ रही है यह बच्चे सार एक्जाम का भाहिशकर करने की बोल रहे हैं तो इससे क्या फरक पड़ेगा फिर उसे भी जो को हमने समझाने का प्रयास किया है और सांत ही बायों की वेवस्ता किये बाइलाजी विशे की कन्या चाला से एक अतिती शिक्षक है उनको नियुक्त किया है प्रयास को कर रहे है पर अब यह पद खुल कि शोर बना प्लबादी है